हेलो दोस्तों, Pratima GS Academy पे आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज विश्व भूगोल में यूरोप महाद्वीप पे चर्चा करेंगे। आप लोग लाइक करें, शेयर करें और जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें। शुरू करते हैं। यूरोप महाद्वीप। यूरोप महाद्वीप यूरोप महाद्वीप ये विश्व का ऑस्ट्रेलिया के बाद ऑस्ट्रेलिया के बाद सबसे छोटा महाद्वीप है। सबसे छोटा महाद्वीप है, यानी कि ऑस्ट्रेलिया सबसे छोटा है और उससे बड़ा यूरोप है। यूरोप महाद्वीप। यूरोप महाद्वीप उत्तर में उत्तरी ध्रुव सागर, इसके पूर्व में यूराल पर्वत और काकेशस पर्वत, दक्षिण में भूमध्य सागर और काला सागर और पश्चिम में अटलांटिक महासागर। साथ ही यूरोप महाद्वीप एशिया से यूराल पर्वत और काकेशस पर्वत से अलग होता है। यहाँ पे एक नदी है वोल्गा नदी। वोल्गा नदी ये भी एशिया महाद्वीप से यूरोप महाद्वीप को अलग करने में अपनी भूमिका निभाती है। लेकिन यूराल पर्वत और काकेशस पर्वत ये इसी रेंज में स्थित हैं और एशिया को यूरोप से अलग करते हैं। दक्षिण में भूमध्य सागर है और यहाँ पे जिब्राल्टर जलसंधि है जो अफ्रीका महाद्वीप से अलग करती है। जिब्राल्टर जलसंधि।
जिब्राल्टर जलसंधि ये अफ्रीका को यूरोप से अलग करती है। साथियों, एक महाद्वीप जब हर तरफ से सुरक्षित हो या जल से या किसी अन्य उच्चावच भूमि से, तो उसे अलग दर्जा एक महाद्वीप या द्वीप का दे दिया जाता है। यूरोप महाद्वीप में यूराल पर्वत, काकेशस पर्वत अलग करते हैं। उत्तर में उत्तरी ध्रुव सागर स्थित है, पश्चिम में अटलांटिक महासागर है, दक्षिण में भूमध्य सागर है, दक्षिण पूर्व में काला सागर है और अफ्रीका महाद्वीप से जिब्राल्टर जलसंधि से अलग होता है। यहाँ पे यूराल, काकेशस पर्वत एशिया को अलग करते हैं और इसे नगरीय महाद्वीप कहा जाता है। यूरोप महाद्वीप को यूरोप महाद्वीप को नगरीय महाद्वीप कहा जाता है। इसे प्रायद्वीपों का प्रायद्वीप कहा जाता है। प्रायद्वीपों का प्रायद्वीप कहा जाता है। नगरीय महाद्वीप कहा जाता है, प्रायद्वीपों का प्रायद्वीप कहा जाता है। अच्छा, प्रायद्वीपों का प्रायद्वीप इसलिए कहा जाता है कि ये कई जगह पे कटा फिटा है। ये जिस तरह से यहाँ दिख रहा है इस तरह से नहीं है। छोटे छोटे सागर, यहाँ बाल्टिक सागर हैं। जब आप ऐसे जाएंगे तो यहाँ पे देखेंगे कि यहाँ पे एक बाल्टिक सागर है और इधर ये नॉर्वे है, यहाँ पे फिनलैंड है और फिनलैंड को झीलों का देश कहा जाता है। यहाँ पे बाल्टिक सागर सागर के बाद में यहाँ पे चेक है, स्लोवाकिया है, डेन्यूब नदी है। तो ये कई कटाव के कारण जो है इसे प्रायद्वीपों का प्रायद्वीप के नाम से जाना जाता है। यह एक नगरीय महाद्वीप है और प्रायद्वीपों का प्रायद्वीप के नाम से जाना जाता है। ये अभी किसी एग्जाम में पूछा गया था कि किस महाद्वीप को प्रायद्वीपों का प्रायद्वीप कहा जाता है, तो यूरोप महाद्वीप को कहा जाता है। ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप को छोड़ करके बाकी सभी से छोटा है। इसके मतलब केवल ये ऑस्ट्रेलिया से बड़ा है। तो ऑस्ट्रेलिया से बड़ा है तो इससे किससे किससे छोटा है, तो नंबर एक पर है एशिया महाद्वीप, नंबर दो पे है अफ्रीका महाद्वीप, नंबर तीन पर है उत्तरी अमेरिका, महाद्वीप, नंबर चार पर है दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप, नंबर पाँच पर है अंटार्कटिका महाद्वीप। और नंबर छः पर है यूरोप और नंबर सात पर है ऑस्ट्रेलिया। यानी कि यूरोप महाद्वीप केवल ऑस्ट्रेलिया से बड़ा है और बाकी इन पांच महाद्वीपों से छोटा है। तो ये हायरार्की आप याद रखिएगा। प्रायद्वीपों का प्रायद्वीप कहा जाता है, नगरीय महाद्वीप कहा जाता है, क्योंकि लगभग देश यहाँ पे नगरीय व्यवस्था से संबंधित रखते हैं। और विश्व का ये पांच महाद्वीपों से छोटा है और ऑस्ट्रेलिया से बड़ा है, यानी कि द्वितीय सबसे छोटा महाद्वीप। यूरोप का सर्वोच्च शिखर है एल्बुर्ज, ये रूस में है। और आल्प्स पर्वत की सबसे ऊंची चोटी है माउंट ब्लैंक। माउंट ब्लैंक इसे ये फ्रांस में स्थित है। माउंट ब्लैंक फ्रांस में स्थित है, जो आल्प्स की सबसे ऊंची चोटी है। आल्प्स जैसे भारत में हिमालय है, यूरोप में आल्प्स है। यूरोप का एक देश है इटली, उसे यूरोप का भारत कहा जाता है। यूरोप का भारत कहा जाता है। फ्रांस को सुरा और सुंदरियों का देश कहा जाता है। इटली को यूरोप का भारत कहा जाता है। यानी कि कई ऐसी विशेषताएं जो यूरोप में हैं वो हमारे भारत में यूं ही पाई जाती हैं। आल्प्स की मैटरहार्न चोटी स्विट्जरलैंड और इटली की सीमा पर बनाती है। ध्यान रहे, आल्प्स की जो मैटरहार्न चोटी है, मैटरहार्न चोटी ये स्विट्जरलैंड और इटली की सीमा बनाती है। यूरोप का, यूरोप महाद्वीप का सर्वाधिक महत्वपूर्ण नदी है डेन्यूब। डेन्यूब नदी सबसे महत्वपूर्ण है क्योंकि डेन्यूब नदी में इस पे ऑस्ट्रिया, Bulgaria, Czechoslovakia, Czechoslovakia को ही साइड में चेक लिखा जाता है, स्लोवाकिया, युगोस्लाविया, रोमानिया, रोमानिया को ही रोमानिया कहा जाता है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, इन छह देशों से होकर के यह नदी गुजरती है। और साथ ही साथ इस नदी के तट पे वियना, ये ऑस्ट्रिया की राजधानी है, वियना, Budapest, Budapest, Bucharest, Bucharest और बेलग्रेड, ये शहर भी स्थित हैं। ध्यान रहे, ये राजधानियां हैं, राजधानी भी है स्थित है और साथ ही साथ ये बंदरगाह भी हैं, बंदरगाह भी स्थित हैं। तो डेन्यूब नदी यूरोप की बहुत महत्वपूर्ण नदी है। इसकी अपनी विशेषता ये है कि एक तो ये छह देशों से होकर गुजरता है, इसके तट पर चार राजधानियां हैं, चार बंदरगाह हैं और ये यूरोप में कई अन्य प्रकार के फसलों के उत्पादन में योगदान भी देता है। स्लोवाकिया, युगोस्लाविया और रोमानिया से होकर के बहती है और यूक्रेन की सीमा के निकट काला सागर में गिर जाती है। जो डेन्यूब नदी है यूक्रेन के सीमा के पास काला सागर में गिर जाती है। डेन्यूब के तट पर बुडापेस्ट, बुखारेस्ट, वियना, बेलग्रेड बंदरगाह भी हैं और राजधानियां भी हैं, स्थित हैं। यूरोप की सबसे लंबी नदी है वोल्गा नदी। वोल्गा नदी ये यूरोप की सबसे लंबी नदी है और इसे डान नदी में मिला दिया गया है। डान नदी में मिला देने से यूरोप के आंतरिक भागों में जलयान जाना आसान हो गया है और लोगों को कच्चे माल या आवश्यक वस्तुएँ मार्केट से आसानी से प्राप्त हो जाती हैं, यानी परिवहन का साधन सुलभ हो गया है, आवागमन सुलभ हो गया है। यूरोप की सबसे लंबी नदी वोल्गा नदी है, इसे डान नदी में मिला दिया गया है। इससे काला सागर से होकर के, काला सागर से होकर के समुद्री जहाज महाद्वीप के भीतरी भागों में जाने जाने लगे हैं। जैसा कि मैंने पहले बताया कि ये प्रायद्वीपों का प्रायद्वीप है, मतलब कि अंदर यूरोप में समुद्री पानी का जो घेराव है या कह सकते हो जल जलमार्ग है, वो बहुत ही सुलभ है। कटे फटे हैं तो कहीं से कहीं भी जहाज जा आ सकता है। तो इसलिए काला सागर से होकर के समुद्री जहाज महाद्वीपों के भीतर जाने में सक्षम हो गए हैं। यूरोप महाद्वीप का सबसे बड़ा नगर है लंदन, और लंदन ब्रिटेन की राजधानी है। ब्रिटेन की राजधानी है लंदन। ये लंदन यूरोप की सबसे बड़ा नगर है और ये टेम्स नदी के किनारे है। टेम्स नदी के किनारे है। इसी के लिए एक यूरोपियन ने कहा था कि गंगा नदी के किनारे से अच्छी वस्तुएँ सोख करके टेम्स नदी के किनारे गिरा दिया जाता है। मतलब जब हमारे यहाँ से धन निष्कासन करते थे, धन ले जाते थे, तो अच्छी चीज़ यहाँ से लेकर के यूरोप चले जाते थे अंग्रेज। तो ये इसी, इसी टेम्स नदी का उल्लेख है। तो यूरोप का सबसे बड़ा नगर है लंदन, और लंदन टेम्स नदी के तट पर स्थित है, तट पर स्थित है। पेरिस, पेरिस फ्रांस की राजधानी है। पेरिस फ्रांस की राजधानी है और यह सीन नदी के तट पर स्थित है। सीन नदी के तट पर स्थित है। पेरिस को फैशन की नगरी कहा जाता है।
फैशन की नगरी कहा जाता है। और फ्रांस को यहाँ पे शैंपेन शराब, शैंपियन या शैंपेन, ये जो शराब है ये सर्वाधिक बनाया जाता है फ्रांस में, और इसीलिए फ्रांस को सुरा और सुंदरियों का देश कहा जाता है। फ्रांस की लड़कियाँ सबसे सुंदर मानी जाती हैं, सुंदरियों का देश कहा जाता है। तो पेरिस सीन नदी के तट पर है, फ्रांस की राजधानी है, और फ्रांस का एक शहर है कान। कान शहर है फ्रांस का, जो फिल्म फेस्टिवल के लिए मशहूर है। फिल्म फेस्टिवल के लिए मशहूर शहर है और इसीलिए कान फिल्म महोत्सव के नाम से जाना जाता है। कान फिल्म महोत्सव के नाम से जाना जाता है। तो पेरिस फ्रांस की राजधानी है, सीन नदी के तट पर बसा हुआ है और विश्व का यह सबसे सुंदर शहर है। पेरिस जो है विश्व का सबसे सुंदर शहर है, इसीलिए इसको फैशन नगरी कहा जाता है। और फ्रांस में चैंपियन शराब सर्वाधिक बनाया जाता है विश्व में, और फ्रांस को ही सुरा और सुंदरियों के देश के नाम से जाना जाता है। सुरा और सुंदरियों के देश के नाम से जाना जाता है। यूरोप के यूक्रेन गणराज्य जो है ये विश्व का प्रमुख गेहूँ उत्पादक राज्य है और इसीलिए यूक्रेन को विश्व का अन्न भंडार और रोटी का डलिया कहा जाता है। रोटी का डलिया कहा जाता है। यूक्रेन को विश्व का अन्न भंडार और रोटी का डलिया कहा जाता है। इटली, इटली में विश्व का सर्वाधिक अंगूर उत्पादित होता है और जैतून, विश्व का सर्वाधिक अंगूर और सर्वाधिक जैतून उत्पादित होता है। इटली को यूरोप का भारत कहा जाता है। यूरोप का भारत कहा जाता है क्योंकि एक तरफ भारत की विशेषता लिख देते हैं और एक तरफ इटली की विशेषता। भारत में हिमालय पाया जाता है तो इटली में आल्प्स पाया जाता है। हिमालय पर्वत, आल्प्स पर्वत। भारत कृषि प्रधान देश है, इटली भी कृषि प्रधान देश है। भारत में गंगा नदी पवित्र है तो इटली में पो नदी पवित्र है और पो नदी को ही इटली का गंगा कहा जाता है। यानी इस महत्वपूर्ण विशेषता के कारण इटली को यूरोप का भारत कहा जाता है। फ्रांस, फ्रांस एकमात्र ऐसा यूरोप का देश है जो खाद्यान्न में आत्मनिर्भर है, आत्मनिर्भर है। साथ ही साथ फ्रांस में कान महोत्सव, शैंपेन शराब, सुरा सुंदरी का देश, पेरिस को सुंदर नगर आदि नाम से जाना जाता है। राइन नदी यूरोप का सबसे व्यस्त नदी है, जहां से आंतरिक गतिविधियां, आंतरिक व्यापार हमेशा होते रहते हैं और इसीलिए यूरोप में राइन नदी को आंतरिक व्यस्ततम नदियों में से एक माना जाता है। अटलांटिक महासागर से गल्फ स्ट्रीम धारा बहती है। मैंने जब धारा पढ़ाया था तो उसमें मैंने बताया था कि गल्फ स्ट्रीम धारा बहती है, उसे यूरोप का कंबल कहा जाता है। यूरोप का कंबल किसे कहा जाता है? गल्फ स्ट्रीम धारा को। ये समुद्री गर्म धारा है, गर्म समुद्री जलधारा है। जब यह समुद्र समुद्री जलधारा यूरोप के तट पे पहुंचता है तो वहाँ का तापमान बढ़ा देता है, तापमान बढ़ा देता है और मौसम गर्म हो जाता है और इसीलिए यूरोप का कंबल गल्फ स्ट्रीम को कहा जाता है। गल्फ स्ट्रीम को यूरोप का कंबल कहा जाता है। यूक्रेन विश्व का गेहूं उत्पादन में अग्रणी है और इसलिए विश्व का अन्न भंडार और रोटी की डलिया के नाम से जाना जाता है, रोटी की डलिया कहा जाता है। इटली विश्व का सर्वाधिक अंगूर और जैतून उत्पादक देश है। राइन नदी, राइन नदी का जलमार्ग यूरोप का सर्वाधिक व्यस्त अंतःस्थलीय जलमार्ग है। जर्मनी में अवस्थित ब्लैक फॉरेस्ट जो पर्वत है यह राइन नदी के किनारे स्थित है। फिनलैंड को झीलों का देश कहा जाता है, झीलों का देश या हजार झीलों का देश, हजारों झीलों का देश या झीलों का देश फिनलैंड को कहा जाता है। इटली और स्वीडन सर्वाधिक जल विद्युत विकास जो है यूरोप में, यूरोप में सर्वाधिक जल विद्युत विकास इटली में हुआ है और स्वीडन में हुआ है। फ्रांस को वाइन यार्ड का देश कहा जाता है और नॉर्वे को फ्योर्ड तट का देश कहा जाता है। फ्रांस को वाइन यार्ड का देश कहा जाता है और नॉर्वे को फ्योर्ड तट का देश कहा जाता है। अब यहाँ पे एक सुरंग है, यहाँ पे ये ये समुद्र है अटलांटिक महासागर और यहाँ पे फ्रांस, ये फ्रांस है और ये ब्रिटेन है। यहाँ पे ये जो जो है समुद्र, ये है इंग्लिश चैनल, इंग्लिश चैनल मतलब जलसंधि, तो जो उत्तरी सागर और इंग्लिश चैनल को अलग करता है। और यहीं पे इंग्लिश चैनल फ्रांस को यूके, यूनाइटेड किंगडम, यूके का मतलब हुआ यूनाइटेड किंगडम, तो यूनाइटेड किंगडम को फ्रांस से अलग करता है कौन? English channel. और डोवर जलडमरू के मध्य एक सुरंग बना हुआ है, तो डोवर जलडमरू मध्य भी यहीं पर है। डोवर जलडमरू, डोवर जलडमरू यहीं पर, यहीं पे एक सुरंग बनाया गया है। यहीं पे क्या है? एक सुरंग है, माना तो लगभग 50 किलोमीटर लगभग है, थोड़ा ज़्यादा ही है, 50 किलोमीटर में और 70 मीटर के गहराई में सुरंग बनाया गया है, जो पेरिस और लंदन को जोड़ता है, पेरिस को और लंदन को जोड़ता है। डोवर जलडमरू मध्य के बीच एक सुरंग है, समुद्र के अंदर सुरंग बना हुआ है और वह सुरंग यूनाइटेड किंगडम के लंदन और पेरिस के, मतलब फ्रांस के पेरिस को आपस में जोड़ता है। ये बहुत बड़ा सुरंग है, समझ लीजिए विश्व का। बाकी और देश इस समय जापान है, चाइना है, सब लोग सुरंग पे सुरंग बनाते जा रहे हैं, लेकिन लंदन और पेरिस को जोड़ा गया है। उन्नीस सौ चौरानबे से ये काम करना शुरू कर दिया है। स्विट्जरलैंड को यूरोप का खेल का मैदान कहा जाता है, क्योंकि स्विट्जरलैंड में ही तमाम प्रकार के खेल के मैदान हैं और थोड़ा समतल भूमि इनके पास में है। है तो बहुत छोटे देश, हमारे हिंदुस्तान के एक, एक जिला के बराबर भी ये नहीं है, लेकिन फिर भी अब देश हैं तो हैं। स्विट्जरलैंड और इटली के बीच में ग्रेट सेंट बर्नार्ड दर्रा स्थित है। ग्रेट सेंट बर्नार्ड दर्रा स्विट्जरलैंड और इटली के मध्य स्थित हैं। ऑस्ट्रेलिया, सॉरी ऑस्ट्रिया और इटली के बीच ब्रेनर दर्रा स्थित है। ऑस्ट्रिया, ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना है, इसे ऑस्ट्रेलिया ना समझिएगा, ऑस्ट्रिया, ऑस्ट्रिया इसकी राजधानी है वियना। और जबकि ऑस्ट्रेलिया एक महाद्वीप भी है और एक देश भी है।
पैरनीज, पैरनीज जो पर्वत श्रृंखला है वो फ्रांस और स्पेन के मध्य सीमा बनाती है। पो नदी को इटली की गंगा कहा जाता है। फ्रांस में सभी प्रकार की गतिविधियां पाई जाती हैं। फ्रांस में सभी प्रकार के जलवायु पाए जाते हैं और सभी प्रकार के जलवायु पाए जाने के कारण इसे लघु यूरोप कहा जाता है। कृषि प्रधान है, अनाज में आत्मनिर्भर है और इसीलिए इसे किसानों का देश कहा जाता है। इसे समुद्र की रानी भी कहा जाता है, समुद्र की रानी कहा जाता है। सुरा और सुंदरियों का देश कहा जाता है। इसकी राजधानी पेरिस फैशन नगरी कहलाता है, सुंदर नगर कहलाता है। फ्रांस में एक है कान शहर, यहाँ पे कान फिल्म महोत्सव के रूप में जाना जाता है क्योंकि प्रत्येक वर्ष यहाँ पे कान फिल्म महोत्सव का आयोजन होता है। साथ ही फ्रांस की राजधानी पेरिस सीन नदी के तट पर स्थित है। सीन नदी इंग्लिश चैनल में गिरती है। तो फ्रांस के बारे में इतनी जानकारियाँ हैं। फ्रांस को लघु यूरोप कहते हैं, किसानों का देश कहते हैं, समुद्र की रानी कहते हैं। नॉर्वे के स्वेलबार्ड द्वीप में, नॉर्वे के स्वेलबार्ड द्वीप में अंतर्राष्ट्रीय बीज भंडार बनाया गया है। अंतर्राष्ट्रीय बीज भंडार बनाया गया है कहाँ पे? नॉर्वे के स्वेलबार्ड द्वीप में अंतर्राष्ट्रीय बीज भंडार बनाया गया है। अंतर्राष्ट्रीय चावल केंद्र, चावल अनुसंधान केंद्र मनीला में है, फिलीपींस में, जो कि प्रशांत महासागर में एक द्वीपीय देश है।
अंतर्राष्ट्रीय बीज भंडार नॉर्वे में बनाया गया है और नॉर्वे में स्वेलबार्ड द्वीप में बनाया गया है। जॉर्जिया, आर्मेनिया और अजरबैजान को संयुक्त रूप से काकेशस राज्य कहा जाता है। और मास्को रूस की राजधानी जो है मास्को, हम बहुत पहले तीसरी या चौथी में जब पढ़ रहे थे तब मैंने याद किया था भारत, दिल्ली, रूस, मास्को, तब से राजधानी मुझे याद है। मास्को पांच सागरों से घिरा हुआ है, सागरों से घिरा हुआ है। अब इस पांच सागर में कौन-कौन है? इस पांच सागर में है एक कैस्पियन सागर, दूसरा बाल्टिक सागर, तीसरा खेत सागर, चौथा लडोगा सागर, पांचवा काला सागर। तो जो मास्को है ये रूस का राजधानी भी है और रूस यूरोप का क्या साथ में ही विश्व का सबसे बड़ा देश है जो यूरोप में है। रूस यूरोप का भाग है और यूरोप के भाग को रूस और रूस का जो भाग एशिया में है उसे साइबेरिया के नाम से जाना जाता है। तो मास्को पांच सागरों से घिरा हुआ है, कैस्पियन सागर, बाल्टिक सागर, खेत सागर, लडोगा सागर और काला सागर। कैस्पियन सागर, काला सागर, बाल्टिक सागर, खेत सागर, लडोगा सागर। एंटवर्प, बेल्जियम का एंटवर्प जो शहर है वो विश्व का सबसे बड़ा हीरा व्यापार का केंद्र है। एंटवर्प बेल्जियम का शहर है जो विश्व का हीरा व्यापार का केंद्र है। अब यहाँ पे आपको केवल प्रमुख और सारे चीज़ें हैं, इम्पॉर्टेंट हैं सब, लेकिन फिर भी चार पांच जो नदियाँ हैं उन पे आपको ध्यान दोबारा देख लेना है एक बार।
जैसे टेम्स नदी लंदन, सीन नदी पेरिस, राइन नदी जर्मनी, पो नदी इटली, डेन्यूब नदी छह देश, डॉन नदी वोल्गा सहित सम्मिलित। तो ये प्रमुख नदियां हैं जो आपको याद रखनी है। साथ ही साथ इंग्लिश चैनल और सुरंग, जो सुरंग है वो लंदन और पेरिस के मध्य है। तो दोस्तों, मैं अपने क्लास को यहीं पे समाप्त करता हूँ। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।